IND ACADEMY में आप लोगों का स्वागत है। आज इस वीडियो के माध्यम से विश्व इतिहास का आखिरी टॉपिक सेकंड वर्ल्ड वार यानी द्वितीय विश्व युद्ध। इसके पहले लगभग मैंने चार वीडियो के माध्यम से सबसे पहले आपका पुनर्जागरण, सेकंड वीडियो से औद्योगिक क्रांति, थर्ड वीडियो से क्रांति जिसके अंतर्गत तीनों क्रांति, जिसके अंतर्गत आपने इंग्लैंड की क्रांति, फ्रांस की क्रांति, रूस की क्रांति 1905 और 1917। उसके बाद चौथे वीडियो से मैंने आपको प्रथम विश्व युद्ध, उसी में राष्ट्र संघ 1919 की मंदी, नाजीवाद, फासीवाद यानी मुसोलिनी और हिटलर के बारे में आपको बताया था। अब इसके बाद वो आखिरी टॉपिक विश्व इतिहास का बचता है जिसके अंतर्गत अपन सेकंड वर्ल्ड वार की बात करेंगे। इन सब वीडियो के साथ साथ मेंस की टेस्ट सीरीज शुरू की जा चुकी है। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं तो वो मुझसे संपर्क कर सकते हैं। बहुत ही कम और नॉमिनल फीस में मैंने टेस्ट सीरीज शुरू की है, ठीक है। और जो कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं मात्र साढ़े तीन हजार रुपए में आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ देख लीजिए, मैं फिर से आपको बोल रहा हूँ, वेट मत कीजिए, अभी भी कह रहा हूं आप ज्वाइन कर लीजिए। आपका जो भी मैं हो सकता हूं बेहतर से बेहतर आप लोगों के साथ मैं अच्छा करने का प्रयास कर रहा हूं, ठीक है। चलिए, और एक चीज और यहाँ पे मैंने मेंशन की होगी, मुख्य परीक्षा में 30 नंबर पक्के। जी हाँ, विश्व इतिहास बहुत अच्छे लेवल में पूछा जाता था, लेकिन 2020 में इसको हटा दिया गया सिलेबस से, लेकिन इस बार आखिरी है तो मुझे लग रहा है कि फिर से ये कम से कम 20-25 नंबर का पूछा जाएगा, ठीक है। तो कोशिश कीजिए कि इसका पीडीएफ अगर आप लोगों को चाहिए हो तो मुझसे आप संपर्क कर सकते हैं नीचे दिए गए नंबर पे। द्वितीय विश्व युद्ध की बात करते हैं, पृष्ठभूमि द्वितीय विश्व युद्ध की बात कर लेते हैं। पृष्ठभूमि, इटली और जर्मनी की सैनिक तानाशाही और आक्रामक राष्ट्रवादी ने विश्व शांति को काफी हानि पहुंचाई। प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात राष्ट्रसंघ की स्थापना शांति स्थापना के जिन उद्देश्यों को लेकर की गई थी उनकी धज्जियां उड़ा दी गई हैं। 1919 से उन्नीस सौ उनतालीस के बीच निशस्त्रीकरण और सामूहिक सुरक्षा के भी प्रयास किए गए, परंतु विफल रहे। जर्मनी और इटली के गुट में जापान की सम... <clears throat> सम्मिलित हो गया था। ये तीनों ही साम्राज्यवाद की आकांक्षा रखते थे। इन तीनों राष्ट्रों के गुट को धुरी राष्ट्र के नाम से जाना गया और फ्रांस ने रोमानिया, बेल्जियम, पोलैंड, युगोस्लाविया के साथ मिलकर एक लघु मैत्री संघ की स्थापना की। रूस और जर्मनी ने अनाक्रमण संधि पर हस्ताक्षर कर दिए। उस समय तानाशाही और लोकतंत्र लोकतांत्रिक शक्तियों में प्रतिस्पर्धा चल रही थी। 1936 में स्पेन में जनरल फ्रैंको ने विद्रोह कर दिया और स्पेन की सत्ता पर अधिकार जमा लिया। फ्रैंको ने जब विद्रोह किया उसी समय हिटलर ने ऑस्ट्रिया पर आक्रमण कर दिया, जो वर्साय की संधि के विरुद्ध कार्य था, किंतु इस कार्य का विरोध ब्रिटेन, फ्रांस आदि देशों सहित पश्चिमी राष्ट्रों ने नहीं किया, बल्कि उससे मित्रता स्थापित करने के प्रयास किए। हिटलर को इससे प्रोत्साहन मिला और उसने चेकोस्लोवाकिया के स्यूडेटन प्रांत को जीतकर अपने साम्राज्य में मिला लिया। इस कार्य का भी विरोध इंग्लैंड और फ्रांस के द्वारा नहीं किया गया और 29 सितंबर 1938 19 सितंबर 1938 में म्यूनिक संधि जर्मनी से करके उन्होंने जर्मनी के कार्य को एक प्रकार से मान्यता ही दे दी। हिटलर ने शीघ्र ही पूरे चेकोस्लोवाकिया को ही अपने साम्राज्य का अंग बना लिया। इंग्लैंड और फ्रांस की यह धारणा रही कि जर्मनी यदि साम्यवादी देशों को रूस के खतरे से मुक्त कर सके तो उसके ये कार्य आपत्तिजनक नहीं है। इंग्लैंड और फ्रांस की जर्मनी के प्रति तुष्टिकरण की नीति ही आगे चलकर द्वितीय विश्व युद्ध के लिए महत्वपूर्ण कारण बना। द्वितीय विश्व युद्ध के कारण वर्साय की संधि और अन्य संधियों से उत्पन्न असंतोष। इस संधियों इन संधियों का व्यवहारिक रूप शांति स्थापित करना नहीं था। इन संधियों में अनेक भूलें एवं त्रुटियाँ थी, जिसके कारण युद्ध अवश्य भापी था। बाल्कन में कई प्रांतों के अंग भंग कर दिए गए थे। युगोस्लाविया, चेकोस्लोवाकिया का निर्माण ही पड़ोसी राज्यों को तोड़फोड़ कर किया गया था। जर्मनी का अधिकांश हिस्सा पोलैंड में मिला दिया गया था या फ्रांस को दे दिया गया था। इन सारी व्यवस्थाओं के द्वेष, रोष और घृणा की भावना बढ़ रही थी। राष्ट्रसंघ की दुर्बलता, प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात पारस्परिक समस्याओं को शांतिपूर्ण ढंग से सुलझाने के उद्देश्य से एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था राष्ट्रसंघ की स्थापना की गई थी, परंतु राष्ट्रसंघ अपने उद्देश्यों में सफलता प्राप्त ना कर सका। अनेक राष्ट्र राष्ट्र संघ से पृथक हो गए तथा उन्होंने उसके प्रस्ताव, जो प्रस्ताव होते हैं उनको अस्वीकार कर दिया। दो विरोधी विचारधाराओं में संघर्ष। द्वितीय विश्व युद्ध से पूर्व में दो विचारधाराएँ थी जो एक दूसरे से विरोधी थी। एक तो तानाशाही विचारधारा थी और दूसरी जनतंत्रीय विचारधारा। तानाशाही अगर विचारधारा का प्रतिनिधित्व की बात करें तो जर्मनी, हिटलर और जापान कर रहे थे, जबकि जनतंत्रीय धारा के समर्थक इंग्लैंड, अमेरिका और फ्रांस थे। साम्राज्यवादी भावना का विकास, इंग्लैंड और फ्रांस साम्राज्यवादी नीति का अनुसरण करते थे। इसके पास, इनके पास विशाल साम्राज्य थे। इटली, जापान, जर्मनी सैनिक शक्ति में सबल थे और इंग्लैंड, फ्रांस, अमेरिका के समान ही शक्तिशाली थे, किंतु उनके पास विशाल साम्राज्य नहीं थे। इसलिए साम्राज्य विस्तार की भूख के कारण ही जर्मनी ने ऑस्ट्रेलिया, चेकोस्लोवाकिया तथा पोलैंड पर, जापान ने मंचूरिया तथा चीन पर और इटली ने एबिसीनिया पर आक्रमण किए थे। नवीन विचारधाराओं का उदय। प्रथम विश्व युद्ध के बाद पेरिस के शांति सम्मेलन ने अनेक राज्यों में लोकतंत्र शासन की स्थापना कर दी, किंतु कुछ समय पश्चात अनेक राज्यों में लोकतंत्र समाप्त करके अधिनायक तंत्र की स्थापना की गई। इटली में फासीवाद, जर्मनी में नाजीवाद और रूस में साम्यवाद को सफलता मिली। इन विचारधाराओं ने यूरोप में खलबली मचा दी। उग्र राष्ट्रीयता एवं आर्थिक राष्ट्रवाद की भावना, जर्मनी का अतिवादी राष्ट्रवाद और हिटलर का उदय, मित्र राष्ट्रों में आपसी मतभेद होना, तानाशाही का उदय होना, सैन्यवादी भावना का विकास होना, मित्र राष्ट्रों के तुष्टिकरण की नीति। उस समय जो तात्कालिक कारण थे वो क्या थे? पेरिस की शांति सम्मेलन में वर्साय की संधि द्वारा जर्मनी का पूर्व साइले, साइलेशिया और पश्चिमी प्रसा का अधिकांश भाग जर्मनी को दे दिया गया था। पोलैंड को समुद्र तट तक पहुँचाने के लिए जर्मनी के भूभाग से मार्ग दिया गया था। जर्मनी के एक प्रसिद्ध बंदरगाह डेंजिंग का प्रशासन पोलैंड के हितों की रक्षा के लिए राष्ट्रसंघ को सौंपा गया था। पोलैंड डेंजिंग तक पहुँच सके इसके लिए पोलैंड को जर्मनी के मध्य से एक गलियारा भी दिया गया था। इस प्रकार पोलैंड के कारण जर्मनी का इतना अधिक अंग भंग किया गया कि पूरी प्रसा जर्मनी से कट गया और जर्मनी के निवासी इस राष्ट्रीय अपमान को कभी भुला ना सके।
1934 में जर्मनी ने पोलैंड से अनाक्रमण समझौता किया, परंतु यह जर्मन निवासियों के क्रोध की शांति नहीं थी। यह समझौता हिटलर की एक कूटनीति चाल थी। हिटलर ने ऑस्ट्रिया और चेकोस्लोवाकिया पर अधिकार करने के पश्चात पोलैंड से डेंजिग का बंदरगाह मांगा और पोलिश गलियारे में से रेल और सड़क मार्ग को पूर्वी प्रसा तक बना लेने की मांग की। इससे पूर्वी प्रसा और जर्मनी को मिला दिया जाना था, पर पोलैंड ने हिटलर की इन मांगों को अस्वीकार कर दिया। इस पर हिटलर ने 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को बिना युद्ध की घोषणा किए पोलैंड पर आक्रमण कर दिया। इंग्लैंड और फ्रांस ने हिटलर को पोलैंड से जर्मन सेना हटाने के लिए कहा। जर्मनी ने इंग्लैंड और फ्रांस की बातें स्वीकार नहीं की और अपनी सेना पोलैंड में भेजना जारी रखा। फलस्वरूप पोलैंड की रक्षा हेतु इंग्लैंड और फ्रांस ने 3 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा करी और इस प्रकार द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हो जाता है। जापानियों ने 7 सितंबर 1941 को अमेरिका के हवाई द्वीप <clears throat> स्थित पर्ल हार्बर के अमेरिकी नौसैनिक अड्डे पर जबरदस्त हमला किया। अमेरिका का प्रशांत महासागर स्थित बेड़ा जो वहां रखा गया था तहस नहस हो गया। अमेरिकियों को 20 युद्ध पोतों और लगभग 250 हवाई जहाजों से हाथ धोना पड़ा। लगभग 3000 लोग मारे गए। इससे अमेरिका हतप्रभ रह गए। उक्त हमले से अंग-, अंग्रेजों के दो बड़े समुद्री जहाज प्रिंस ऑफ वेल्स तथा रिफल्स को भी समुद्र में डुबा दिया। अमेरिका ने 8 दिसंबर 1941 को जापान के विरुद्ध युद्ध की घोषणा की और उसके तुरंत बाद ही जर्मनी और इटली ने संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। अमेरिका के युद्ध में शामिल होने के बाद अमेरिका महाद्वीप के बहुत सारे देश जर्मनी, इटली और जापान के विरुद्ध युद्ध क्षेत्र में उतर आए। <clears throat> जर्मन सेनाओं को 6 जून 1944 के बाद तीन ओर से मित्र राष्ट्रों की सेनाओं का सामना करना पड़ा। पूर्व से सोवियत सेना, पश्चिम में अन्य मित्र राष्ट्रों की फौजें जर्मनी के निकट आती जा रही थी। 2 मार्च 1945 को सोवियत सेना बर्लिन में घुस गई। उसी दिन सुबह हिटलर ने आत्महत्या कर ली। जर्मनी ने 7 मई 1945 को बिना शर्त आत्मसमर्पण कर दिया। संपूर्ण यूरोप में 9 मई को युद्ध समाप्त हो गया। 6 अगस्त 1945 को युद्ध के दौरान विकसित सबसे संघात्मक अस्त्र परमाणु बम जापान के शहर हिरोशिमा पर गिराया गया। परमाणु बम का यह प्रयोग प्रथम प्रयोग था। दूसरा परमाणु बम 9 अगस्त 1945 को नागासाकी शहर पर गिराया गया। इसकी भयानकता ने जापान से से शहर उठा और 14 अगस्त को आत्मसमर्पण कर दिया। इस प्रकार यह महाविनाशक द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हुआ। इसके क्या परिणाम हुए कि द्वितीय विश्व युद्ध लगभग 6 वर्षों तक लड़ा गया। ये सबसे भयावह और विनाशकारी युद्ध था। इस युद्ध के परिणाम देखिए: अपार जन एवं धन की हानि, यूरोपीय प्रभुत्व की समाप्ति, लोकतंत्र की विजय, अधिनायकवाद की असफलता, मतलब दो महाशक्तियों का उदय, शीत युद्ध का प्रारंभ। द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात विश्व के रंगमंच पर सोवियत संघ और संयुक्त राज्य अमेरिका दो महाशक्तियों के रूप में उभरकर सामने आती। दोनों की विचारधारा एक दूसरे से अलग थी। सोवियत संघ जहां साम्यवादी विचारधारा का नेतृत्व करता था, वहीं संयुक्त राज्य अमेरिका पूंजीवादी विचारधारा का नेतृत्व था। अतः दोनों अब विश्व के दो परस्पर विरोधी खेमे का नेतृत्व करने लगे। फलस्वरूप दोनों के मध्य में तनाव उत्पन्न हो गया, जिसे शीत शीत युद्ध को जन्म दिया।
साम्राज्यवाद तथा उपनिवेशवाद का अंत हुआ। प्रादेशिक संगठन, शीत युद्ध की स्थिति को देखते हुए साम्यवादी रूसी और पूंजीवादी अमेरिका ने अपने अपने प्रभाव की वृद्धि के लिए क्षेत्रीय प्रादेशिक संगठनों का गठन प्रारंभ कर दिया। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना, विश्व के प्रमुख देश के देशों के राजनीतिज्ञों, राजनेताओं ने युद्ध की संभावना को टालने के लिए, विवादों को शांतिपूर्ण ढंग से सुलझाने के लिए तथा अंतर्राष्ट्रीय सहयोग एवं सद्भाव बढ़ाने के लिए चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को संयुक्त राष्ट्र संघ स्थापित किए। धीरे धीरे विश्व के अनेक देश इसके सदस्य हो गए। सामाजिक और आर्थिक कुप्रभाव, खाद्य सामग्री की कमी हो गई, बेरोजगारी बढ़ी, दैनिक उपयोग की वस्तुएं काफी महंगी हुई, श्रमिकों की कमी हुई। निष्कर्षतः उपयुक्त वर्णन से स्पष्ट है कि द्वितीय विश्व युद्ध अति भयंकर एवं विनाशकारी था। युद्ध के परिणाम स्वरूप साम्राज्यवाद का स्वरूप बदल गया। रूस और अमेरिका नए प्रकार के साम्राज्यवाद के प्रमुख नेता बन गए। रूस साम्यवादी विचारधारा और अमेरिकी लोकतंत्रात्मक का पक्षपाती बन गया। राष्ट्र संघ की बुराइयों को दूर करने तथा भविष्य में शांति और मैत्री के वातावरण को बनाए रखने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई। यह द्वितीय विश्व युद्ध की सबसे बड़ी देन थी। जर्मनी की आखिर पराजय के कारण क्या थे? ब्रिटेन और अमेरिका की सामूहिक शक्ति का सुदृढ़ होना, अमेरिका जर्मनी द्वारा रूस पर आक्रमण, हिटलर की कूटनीतिक असफलताएं, अमेरिका द्वारा युद्ध में मित्र राष्ट्रों की ओर से भाग लेना, इंग्लैंड की औपनिवेशिक शक्ति और विश्व के लोकमत का जर्मनी के विरुद्ध होना। तो दोस्तों ये था हमारा द्वितीय विश्व युद्ध का टॉपिक। इसके अंदर मैंने आपको पूरा स्थिति बताई थी कि उस समय क्या क्या कैसे कैसे हुआ, एक एक पॉइंट बताया, उसके परिणाम, उसके कारण क्या क्या हुए, एक एक टॉपिक आपको कवर करा दिया गया है, ठीक है। और इसी के साथ साथ वर्ल्ड HISTORY जो अपना 2019 का टॉपिक है, इसको भी पूरा, ये पूरा हो चुका है, ये पूरा हो चुका है, तो बिल्कुल भी अब सोचना नहीं है। इसके बाद जो अपना प्राचीन है उसको भी कवर करा दिया गया, मध्यकाल है वो भी कवर करा दिया गया है, ठीक है, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इसी के साथ मैं एक बात और कहना चाहता हूं कि साढ़े तीन हजार रुपए में मेंस की 2019 की ऑनलाइन क्लासेस और टेस्ट सीरीज, मेंस की 2019 की टेस्ट सीरीज भी शुरू की जा चुकी है। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है नीचे दिए गए नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। Thank you for watching, have a good day.